वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर दीजिए। नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका तुलसीपुर स्टेशन से बहुत बहुत स्वागत है। तुलसीपुर स्टेशन से ये वीडियो बना करके भेजा है अखलाक भाई ने। अखलाक भाई, वीडियो भेजने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा आप सब जानते हैं, तुलसीपुर स्टेशन हमारे गोरखपुर गोंडा जो लूप लाइन है, जो कि वाया बढ़नी रूट आता है हमारा बलरामपुर होते हुए, उस पर पड़ता है तुलसीपुर स्टेशन, जहां पर फिलहाल रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य चल रहा है और तुलसीपुर स्टेशन पर ये कार्य पूरे कर लिए गए हैं। जैसा आप सामने देख सकते हैं, सामने आपको वायर नज़र आ रहा होगा होल्डर्स के अंदर, जिसको फिक्स कर लिया गया है। सामने पैदल पुल है। तुलसीपुर स्टेशन जो है, यहाँ पर दो मेन प्लेटफॉर्म्स हैं, लगभग 16 ट्रेन्स का यहाँ पर ठहराव है और ये हमारे एन ई आर जोन लखनऊ मंडल में आता है। सामने जो प्लेटफॉर्म नंबर 2 के बाद में ट्रैक है, वहाँ पर आप देख सकते हैं कि कोच खड़ा हुआ है उस तरफ, क्योंकि रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्य अभी इस रूट पर सुभागपुर की दिशा में यानी गोंडा जंक्शन की दिशा में चल रहे हैं, बलरामपुर की दिशा में। और तुलसीपुर स्टेशन से पचपेड़वा स्टेशन जो कि बढ़नी की दिशा में यानी कि पूर्व की दिशा में 23 किलोमीटर है, वहां तक रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के जो कार्य पूरे कर लिए गए हैं उसका निरीक्षण हो चुका है, इंस्पेक्शन हो चुका है पचपेड़वा स्टेशन तक। लास्ट जो principal chief electrical engineer A K Shukla ji हमारे गोरखपुर से आए थे, उन्होंने पचपेड़वा तक जो कार्य हो गए हैं उसका निरीक्षण कर लिया था। अब पचपेड़वा से आगे जो हमारा 23 किलोमीटर बाद तुलसीपुर स्टेशन है, यहाँ का हाल हम आपको दिखा रहे हैं फुट ओवर ब्रिज से। सामने इधर गोंडा की दिशा हो जाएगी, पश्चिम में सूर्य जो है धीरे धीरे अस्त हो रहा है, डूब रहा है। और अभी सुभागपुर तक कार्य पूरे होने हैं, क्योंकि सुभागपुर से गोंडा के बीच आपको याद होगा रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्य पहले ही करा लिए गए थे, क्योंकि वहाँ पर मालगाड़ियाँ आती हैं, गुड्स साइडिंग है हमारे गोंडा जंक्शन की, तो उसका सीआरएस निरीक्षण लतीफ़ खान साहब पहले ही कर चुके हैं। अब सुभागपुर तक इसकी तैयारी है पूरा करने की। गोंडा जंक्शन यहाँ से लगभग 70 किलोमीटर है और जो अगला स्टेशन तुलसीपुर से आगे मुख्य स्टेशन हमारा बलरामपुर है, यहाँ से 30 किलोमीटर। तो कोशिश होगी कि अब पचपेड़वा से तुलसीपुर होते हुए बलरामपुर तक अगला निरीक्षण कराया जा सके, जिसके लिए वायरिंग का काम तुलसीपुर से आगे तेज़ी से चल रहा है। तार के रोल्स यहाँ पर आपको नज़र आ रहे होंगे, रखे हुए थे ओपन वैगन के ऊपर, और कार्यों को यहाँ पर लगभग फाइनल कर लिया गया है तुलसीपुर स्टेशन पर। साथ ही साथ तुलसीपुर स्टेशन पर ही यहाँ पर जो रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्य इस रूट पर चल रहे हैं, यहाँ पर डिपो है जहाँ से सारा मटेरियल, जो सामान हमारे रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्यों में यूज़ होता है, उसकी सप्लाई जो है ट्रेन यहीं से सारी तैयारी होती है, सारा सामान यहीं से पहुंचाया जाता है साइट पर, चाहे वायर हो या ओ मास्ट हो हमारे, जितना भी हमारा ओ का कार्य है सबकी सप्लाई यहीं पर तुलसीपुर स्टेशन से की जा रही है। और उम्मीद की जा रही है अब कि वर्ष 2023 में, क्योंकि दिसंबर का महीना रह गया है, एक महीना, और इसके बाद नया साल लग जाएगा 2023 आ जाएगा, तो 31 मार्च हम मान के चलते हैं, 31 मार्च 2023 टारगेट रखा गया होगा कि वित्तीय वर्ष के अंदर अंदर अब नए कैलेंडर साल में सुभागपुर तक पूरा रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का जो ये कार्य है, लगभग चौंसठ किलोमीटर यहाँ से आप और मान के चलिए इसको पूरा कर लिया जाए, जिसमें पचपेड़वा से आगे आप यहाँ पर देख रहे हैं तेईस किलोमीटर का सेक्शन तुलसीपुर तक यहाँ पर वायरिंग पूरी कर ली गई है। आप देख सकते हैं किस प्रकार से यहाँ पर रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्यों को पूरा कर लिया गया है। साथ ही साथ जहाँ पर सामान रखा है उसको भी हम आपको भी दिखाएंगे मटेरियल, और साथ ही साथ तुलसीपुर में यहाँ से बढ़ने की दिशा में, यानी कि पूर्व की दिशा में जो SSP का निर्माण चल रहा है उसे भी हम आपको अभी वीडियो में आगे दिखाएंगे किस प्रकार से जो नया SSP तैयार किया जा रहा है। यहाँ पर सामने आप देख सकते हैं क्रेन आपको दिख रही होगी, और जो रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का सारा सामान है वो यहीं पर लेफ्ट हैंड साइड पर डंप है। जब आप थोड़ा सा तुलसीपुर से पचपेड़वा की दिशा में बढ़ेंगे, यानी कि बढ़ने की दिशा में चलेंगे, तो यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड पर आपको ये नज़र आएगा, जहाँ पर ढेर सारे OHE के मास्ट रखे हैं और जो रेल इलेक्ट्रिफिकेशन में हमारे OHE में सारा सामान यूज़ होता है उसका स्टॉक जो है सारा वो यहाँ पर रखा हुआ है। देखिए तार के जो रोल्स होते हैं वो भी आपको नज़र आ रहे होंगे, सारे OHE मास्ट यहाँ पर देखिए रखे हुए हैं। तो इस सेक्शन पर हमारे ये सिंगल लाइन है जिसका रूट इलेक्ट्रिफिकेशन का काम जो है वो चल रहा है ट्रैक का, ताकि उसके बाद फिर डीजल लोकोमोटिव से जो हमारी ट्रेन्स इस पर चल रही हैं, चाहे ऐशबाग गोरखपुर इंटरसिटी हो, गोरखपुर मेलानी एक्सप्रेस हमारी हो, तो वो सभी ट्रेन्स फिर धीरे धीरे इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव से उनका विद्युत लोको से संचालन शुरू हो जाएगा। और जो हमारा लखनऊ मंडल है उसका जो डीजल के ऊपर खर्चा है, पैसा, वो भी बचेगा, प्रदूषण बचेगा। और साथ ही साथ फिर मेमू ट्रेन्स जैसा सुनने में आ रहा है, आज एक समाचार पत्र में एक्सक्लूसिव न्यूज़ विशेष रिपोर्ट ये छपी है कि आने वाले समय में EMU TRAINS जो हमारी हैं उनको चलाया जाएगा और धीरे धीरे ये जो ICF वाली पैसेंजर TRAINS हैं तो ICF के डिब्बे धीरे धीरे रेलवे वैसे ही हटा रही है।
एलएचबी से कोचेस को रिप्लेस किया जा रहा है। तो आने वाले समय में शॉर्ट रूट्स पर मेमू ट्रेन्स या हमारी जो ईएमयू TRAINS होती हैं, इनका ही संचालन किया जाएगा, जो कि 130 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने में सक्षम होंगी। बायो टॉयलेट्स होंगे, अधिक मोबाइल के चार्जिंग पोर्ट्स होंगे, उसके अंदर पॉइंट्स दिए जाएंगे, बेहतर सुविधा दी जाएगी, तो यात्रियों को भी एक आरामदायक सफ़र मिलेगा और तीव्र गति से रेलगाड़ियों का संचालन किया जा सकेगा। सूर्य धीरे धीरे देखिए डूब रहा है, अस्त हो रहा है पश्चिम में। तो कार्य अभी बाकी हैं। तुलसीपुर स्टेशन तक ज़रूर कार्य पूरे कर लिए गए हैं, लेकिन अभी यहाँ पर जो तुलसीपुर स्टेशन पे SSP का निर्माण आउटर पे पूर्व की दिशा में किया जा रहा है, यानी कि बढ़ने की दिशा में SSP का निर्माण हो रहा है, तो उसको भी हम आपको भी वीडियो में आगे दिखाएंगे। तो अभी कार्य बाकी हैं और मार्च 2023 मुझे लगता है आराम से आ जाएगा और यही टारगेट लेकर के कंपनी चल रही होगी कि मार्च 2023 तक जो रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्य हैं वो इस पूरे सेक्शन पर कंप्लीट कर लिए जाएं। कोशिश हो रही है कि जल्द से जल्द कार्य पूरे हो जाएं, लेकिन अभी कोहरा अधिक पड़ने लगेगा, धीरे धीरे ठंडक और बढ़ेगी। उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड पड़ती है तो कार्य करने में फिर दिक्कत आती है। ये अब हम देखिए यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं जो SSP निर्माण किया जा रहा है। तो SSP के निर्माण में आप देख सकते हैं छोटी बिल्डिंग जो यहाँ पर होती है रूम, वो तैयार हो गया है, छोटा कमरा प्लास्टर हो गया है, चौहद्दी पूरी आपको यहाँ पर समझ में आ रही होगी, अंदर मास्ट लगा दिए गए हैं। अभी ट्रांसफार्मर वगैरह जो है, बाकी का जो इक्विपमेंट है अभी वो लगना बाकी है, सुरक्षा जाली अभी लगाई जाएगी, वो कार्य अभी बाकी है यहाँ से। और फिर जो फीडर लाइन दी जाती है जिसके लिए ऊंचे मास्ट दिए जा रहे हैं, जिसको कि फिर मुख्य हमारे कॉन्टैक्ट वायर से कनेक्ट किया जाता है ताकि पावर सप्लाई सुचारू रूप से हमारे OHE में मिलती रहे, उसका कार्य भी किया जाना है। तो SSP का कार्य भी अभी 40 से 50 परसेंट हम कहेंगे कि हो गया है, क्योंकि फ्लोरिंग का एरिया जो हमारा है, फ्लोर एरिया, वो कंप्लीट अभी करना है, पूरा पक्का उसको किया जाएगा, पेंट वगैरह बिल्डिंग होगी, सुरक्षा जाली लगेगी और सारे अभी इक्विपमेंट वगैरह लगने हैं। अभी स्ट्रक्चर खड़ा हो गया है जो रूम SSP में तैयार किया जाता है, मास्ट दोनों तरफ ट्रैक के इधर भी पड़ गए और सामने भी लगा दिए गए, तो थोड़ा समय अभी इसमें भी लगेगा।